गाइस जब भी आपने कभी देखा होगा जो लोग ट्रेडिंग करते हैं वो किसी ना किसी लॉजिक से करते हैं, बट यहाँ पे 90% ट्रेडर हैं वो ट्रेडिंग में बिना लॉजिक के ट्रेड करते हैं। इंटरेस्टिंग बात है, वो 10 में से 9 लोग हैं वो लॉसेज में रहते हैं। तो भाई एक चीज़ कंफर्म है कि ये कुछ ना कुछ ऐसी गलती कर रहे हैं जिन वजह से इनको लॉसेज हो रहा है। जो 9 बंदे हैं और जो ये 1% बंदे पैसा बनाते हैं, आखिर उनके पीछे का राज क्या है। आज मैं आपको कुछ ऐसी चीज़ें बताने वाला हूं जिससे आपकी ट्रेडिंग काफ़ी हद तक सुधर जाएगी। और हम बात करेंगे कि भाई ट्रेडिंग प्लान कैसे हमें बनाना चाहिए। तो गाइस Trading plan kya hota hai, देखो है ना, हर इंसान कुछ भी अगर काम करता है तो उसके पहले उसको एक प्लान बनाना होता है, उसी के अकॉर्डिंग हर चीज़ें रहती है। जैसे कि आप कहीं पे जा रहे हो तो आपको एक प्लान होगा कि वहाँ पे जाएंगे, फिर उसके बाद वो काम करेंगे, फिर वो करेंगे और वो करेंगे। बहुत सारे प्लान होते हैं अलग अलग अपनी लाइफ में, है ना। लेकिन ट्रेडिंग के अंदर है ना, लोग क्या करते हैं ना, ट्रेडिंग का प्लान बनाना भूल जाते हैं और वो क्या समझने लग जाते हैं कि भाई आज मैं है ना एक ट्रेड लिए, उसमें हज़ार रुपये बने, तीस दिन में मैं तीस ट्रेड लूंगा और हर दिन हज़ार हज़ार रुपये बना लूंगा। तो भाई उनकी जो एक्सपेक्टेशंस होती हैं वो रियलिटी से मैच नहीं हो पाती है, है ना। और अब उनको एक चीज़ में नहीं, उनमें बहुत सारी गलतियां आ जाती हैं। नए लोग आते हैं वो दूसरों को देख के खुद गलती करने लग जाते हैं और बहुत सारे खुद से ही गलतियां करते हैं। और ट्रेडिंग में काम ही यही है कि हर दिन गलतियां बहुत सारी होती रहती है सभी से। जितने भी बड़े ट्रेडर्स हैं, छोटे ट्रेडर्स हैं, सबकी अलग अलग तरह की गलतियां होती हैं, ठीक है। क्योंकि stock market में है ना गाइस, हम सिर्फ संभावनाओं को देख सकते हैं, लेकिन हकीकत में मार्केट है वो अपने और या किसी दूसरे के ऊपर काम नहीं करता है। बट यहाँ पे बहुत सारी चीज़ें होती है जिनसे कि अगर हम अपनी लाइफ में ये मैनेज कर पाए, ठीक है, तो उससे हम काफ़ी हद तक आगे बढ़कर अपना एक प्रॉफिटेबल ट्रेडर जर्नी स्टार्ट कर सकते हैं और उसको बनाए रख सकते हैं। अगर आप नए हो या फिर आप पुराने हो, ट्रेडिंग में काफ़ी टाइम हो चुका है, लेकिन आज इन पॉइंट्स की मदद से आपको बहुत कुछ सीखने को मिल जाएगा, आपकी काफ़ी हद तक ट्रेडिंग सुधर जाएगी। 2024 आपके लिए काफ़ी अच्छा रहने वाला है और इस 2024 में आप एक बहुत अच्छे प्रॉफिटेबल ट्रेडर बनने वाले हो, ठीक है। तो शुरुआत करते हैं गाइस। जब कभी भी हम ट्रेडिंग करते हैं ना, तो गाइस हमें एक चीज़ पता नहीं होती कि भाई एक्चुअल में कितना पैसा बनाना है। जितने भी नए बंदे हैं उनको तो यही होता है कि भाई 2000 का प्रॉफिट दिख रहा है, एक बार दिख रहा है, एक बार बुक कर लो, और फिर मार्केट उनको थोड़ा और ऊपर दिखेगा, वो कहे अरे यार काहे बुक किया इसको हमने, शायद दो का चार हो जाता, पाँच हो जाता, आठ हो जाता। ये एक एक्सपेक्टेशन रह गई है ना। और उसी के बाद बहुत सारे पीएनएल आप चेक करते होंगे, इंस्टा पे किसी का देखा कि अरे भाई आज उसने एक लाख बनाया, किसी ने दस लाख बनाया, किसी ने पाँच हज़ार बनाया, किसी ने पंद्रह हज़ार बनाया। वहाँ पे बहुत सारे बंदे जिनके की पोर्टफोलियो में मान लो आज पोजीशन में किसी ने हज़ार रुपये भी बनाए होंगे ना, वो उस पीएनएल को देख के सोचता है कि यार किसी बंदे ने एक लाख रुपए भी बनाए हैं और दस हज़ार भी बनाए, मैंने तो सिर्फ हज़ार रुपये ही बनाए।
ओके, तो इस प्रकार से क्या है कि जो अपने माइंडसेट है ना, उसमें बहुत सारी ऑटोमेटिक इमोशंस हैं वो ख़राब होने लग जाते हैं। इमोशंस में हर कुछ आने लग जाता है और लोगों को ये देखो कि भाई इमोशंस ही ऐसी चीज़ है ना, क्योंकि मार्केट में हमें एक ट्रेडर बना सकते हैं। आपको कोई हंड्रेड परसेंट बता देगा कि यहाँ से ये स्टॉक इतना ऊपर जाएगा तो भी वहाँ पे आप पैसा नहीं बना पाओगे, क्योंकि वहाँ पे आपकी साइकोलॉजी और इमोशंस बहुत ज़्यादा इम्पैक्ट करेंगे, ठीक है। बाकी मार्केट है वो हंड्रेड परसेंट कभी हमारी एनालिसिस के अकॉर्डिंग नहीं चलता है। यहाँ पे कुछ एक एक्यूरेसी होती है सर्टन कि हम दस में से पाँच बार सात बार प्रॉफिट बना सकते हैं, बट उसके बदले दो चार बार हमें लॉसेज भी करने होंगे, पैसा गंवाना भी पड़ेगा। तो भाई हम कम गंवाएं, जितना हमने डिसाइड कर रखा है उतना ही हम गंवाएं, है ना। ये चीज़ आपको करने के लिए और इन्हीं चीज़ों को सुधारने के लिए आपको अपना एक गोल डिफाइन करना होगा। आप अगर मार्केट में नए आए हो तो भी कोई दिक्कत नहीं है, आते ही आपको पहले प्लान बनाना है कि भाई क्या किया जाए, आखिर how to make money, मैं पैसा कैसे बनाऊं। उसके लिए गाइस एक चीज़ समझिए, कोई बंदा अगर बिजनेस करता है, ठीक है, बिजनेस करता है तो उसको उस बिजनेस की रिसर्च करनी होती है, उस बिजनेस के बारे में बहुत सी चीज़ें सीखनी होती है, उसके बाद वो अपना जो पैसा है उस बिजनेस के अंदर लगाता है, है ना। उस पैसे को लगाने के बाद यहाँ पे बहुत सारे अलग-अलग तरीके से काम होते हैं, प्रोडक्ट बेचते हैं और फिर उसके बाद कुछ कॉस्ट उसकी वास्ते खर्चे निकल जाते हैं, एक्सपेंस रहता है, किराया वगैरह देना होता है, उसके बाद कुछ रिटर्न उसके हाथ में आता है, ठीक है। एक बहुत बड़ी प्रोसेस होती है। और stock market में यूँ ही आपने पैसा लगाया, ठीक है, आपने कुछ प्रोडक्ट जैसे शेयर्स खरीदे और शेयर्स को बेचा, उसके बीच में जो डिफरेंस है उसी डिफरेंस में से आपको पैसा बनाना है, ठीक है। आप मोबाइल से, लैपटॉप से, कहीं से भी कर रहे हो, इससे फर्क नहीं पड़ता है। लेकिन बिजनेस में बहुत सारी एनर्जी होती है, बहुत सारी चीज़ें लगानी होती है, स्किल की भी नीड होती है, आपके टैलेंट, हर चीज़ यहाँ पे लगती है बिजनेस के। बट stock market में एक ही चीज़ है, बंदे का स्किल, एक्सपीरियंस और माइंडसेट, ठीक है, कि भाई आप में कितनी ज़्यादा स्किल डेवलप हुई है इन दिनों, आपने कौन कौन सी स्ट्रेटजीज पे फोकस किया है, बैक टेस्ट किया है, आपका एक्सपीरियंस क्या क्या आया है मार्केट में, आपको टाइम देना होगा। और भाई उसके बाद आपका माइंडसेट किस प्रकार से रेडी होता है, ठीक है, क्योंकि इंसान जब गलतियां करता करता उनको सुधारता जाता है तो उसका धीरे धीरे माइंडसेट अपना ऑटोमेटिक डेवलप होता जाता है। ओके, तो इन चीज़ों में आपको ध्यान रखना होगा। आपको अपने short term gains, long term gains और वेल्थ को आगे बढ़ाने के बारे में प्लान बनाना होगा कि भाई आज मेरे पास मान लो एक लाख रुपए हैं और एक लाख से मैं ट्रेडिंग करना चाहता हूँ, ये फंड आप कम ज़्यादा कर सकते हो एज ए एग्जाम्पल। तो भाई एक लाख का मेरे को कितना पैसा बनाना चाहिए? बहुत सारे बंदे बोलेंगे कि भाई एक लाख का मैं हर महीने दस हज़ार बना लूँ, बीस हज़ार बना लूँ, पंद्रह हज़ार बना लूँ, ठीक है।
ऐसा नहीं है। यहाँ पे आपको देखना है कि हर महीने अगर आप पाँच परसेंट रिटर्न भी बना लेते हो वो बहुत ज़्यादा होता है हर महीने या फिर एक महीने में, इससे कम भी हो तो भी चलेगा। बट आप एक झूठे लालच में ना फंस जाओ कि यार बहुत सारे स्टॉक्स ऊपर इतने भाग गए, मैं तो ऑप्शन ट्रेडिंग में तो एक दिन में भाई कैपिटल डबल हो जाती है, एक लाख से दो लाख बना लूँ, दो लाख से दस लाख और महीने में तीस लाख बन जाएंगे आराम से, ठीक है। तो ये एक्सपेक्टेशन बहुत बड़ी है। आपको तीस लाख बना सकते हो, पर इसको बनाने के लिए आपको बहुत कुछ सीखना होगा, एफर्ट्स लगाने पड़ेंगे। ओके, तो एक रियलिटी के अंदर आप रहिए रहिएगा और अपने जो परसेंटेज वाइज हैं उनको कैलकुलेट कीजिए कि भाई एक बार मैं अपनी कैपिटल में हर महीने कितना परसेंटेज रिटर्न बनाता हूँ। हर दिन लॉस हो रहा है, प्रॉफिट हो रहा है, उससे कोई मैटर नहीं करता है, एंड में क्या बचता है, this is main cheese. Risk tolerance, how much you are willing to risk to each trade. कभी भी हम ट्रेड करते हैं तो यही सोचते हैं कि भाई चलो अगर मार्केट नीचे आएगा तो हम निकाल देंगे, बट बहुत सारे लोग ऐसे हैं जो कि स्टॉप लॉस तो रखते हैं बट डिसाइड कुछ नहीं रख रखा है कि भाई हाँ ये मैंने ट्रेड ले ली है अब, है ना, थोड़ा बहुत प्रॉफिट दिखा के अब मेरे रॉन्ग साइड में जा रही है। हम ऐसे बंदे बहुत ज़्यादा होंगे जो कि उसको या तो ओवरनाइट होल्ड करने के लिए बैठे रहेंगे या उस लॉस को बढ़ने देंगे, ठीक है। और सबसे ज़्यादा ऑप्शन ट्रेडर्स होते हैं, ये गलती करते हैं कि भाई आज उनको मान लो किसी ट्रेड में लॉसेस हो रहे हैं तो वो सोचेंगे यार ये आज नहीं तो कल ऊपर आ जाएगा, ऐसा सोच के वो होल्ड करते हैं। दस में से दो बार वो ऊपर आ सकता है पर आठ बार आपको लॉसेस देगा, टाइम डीके होगा, ठीक है। तो ओवरनाइट कभी होल्ड नहीं करनी है। किसी भी ट्रेड को लेने से पहले आपको ये डिसाइड करना है कि भाई कितना लॉस आप सहन कर सकते हो। एक ट्रेड में मान लो हम हज़ार रुपये का लॉस ले सकते हैं, उसके बदले में दो हज़ार का टारगेट रखना है, दिस इज़ ग्रेट. बट अगर आप यहाँ पे एक ट्रेड में दो हज़ार का लॉस ले लो, प्रॉफिट आप हज़ार रुपये ही ना बुक कर पाओ, क्योंकि बहुत सारे बंदे ये भी गलती करते हैं कि भाई हज़ार रुपये का प्रॉफिट दिखा नहीं, सोचेंगे कहीं ये ना चला जाए, <laughs> एग्जिट कर देते हैं, ठीक है। तो ईच ट्रेड, हर ट्रेड आपको पहचाननी होगी कि भाई मेरे को एक दिन में तीन ट्रेड करनी है, उससे ज़्यादा नहीं, क्योंकि वो सब ज़्यादा और ट्रेडिंग हो जाती है। तीन ट्रेड करो या दो ट्रेड करो वो आपके ऊपर है। तीन दो ट्रेड में से आपको हर ट्रेड में डिसाइड करना है कि मेरे का पर डे इतना लॉस ले सकता हूं मैं, इससे ज़्यादा नहीं लेना है। दूसरा, पर ट्रेड इतना लॉस लेना है। मान लो आप पंद्रह सौ रुपये पर डे डिसाइड करते हो, है ना, तो पर ट्रेड आपका लॉस कितना होगा, पाँच सौ रुपये। तो एक ट्रेड में आपको सिर्फ पाँच सौ रुपये ही लॉस देना है, उससे ज़्यादा कुछ भी नहीं देना है। ओके, नेक्स्ट है चूज योर मार्केट इंस्ट्रूमेंट. बहुत सारे बंदे वीडियोस देखते हैं और जिनको लगता है कि हाँ भाई ये बंदा प्रॉफिट बना रहा है या इसके वीडियोस से हमें देखा कि भाई इसने लाखों रुपए बनाए, वो उसी के सेगमेंट में घुस जाते हैं, ठीक है। जैसे कि आप देखते होंगे ऑप्शन ट्रेडिंग में दस में से नौ लोग गंवा रहे हैं, लेकिन यहाँ पे जो नौ लोग हैं ना उनको नॉलेज हो या ना हो वो डायरेक्ट इसी तरफ आते हैं, और जो एक परसेंट वो स्टॉक में ट्रेड करने जाते हैं, ठीक है। तो मान लो कोई बंदे आए हैं और किसी को लगता है कि भाई हाँ यार ऑप्शंस में पैसा जल्दी बन सकता है, तो वो है ना इसमें कूदेंगे डायरेक्ट, उनको यहाँ पे स्टॉक्स में जाना ही नहीं है। लेकिन एक्चुअल बताऊँ तो जहाँ पे आपको कम पैसा बने या ना बने, आपको पहले सीखना है। तो सीखने के लिए स्टॉक्स ट्रेड कीजिए, बहुत सारी चीज़ें होती हैं भाई, कितना पैसा बनाना है आपको, जल्दी से अमीर तो बनना है, है ना, पर टाइम लगता है। आप जितना टाइम दोगे उसके बाद एक टाइम आएगा जिसमें कि आप जल्दी से सब कुछ कर सकते हो। बट आपको पहले स्टॉक्स ट्रेड करने हैं, उसके बाद ऑप्शंस में आप घुस सकते हो। जो बिल्कुल नए हैं उनके लिए एडवाइस है, बाकी आप मानो ना मानो एक बार ट्राई ज़रूर कीजिए कि भाई हम पहले स्टॉक्स को सीखेंगे, स्टॉक का क्या मूवमेंट रहता है, उसके बाद धीरे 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 देखेंगे ऑप्शंस के बारे में। Determine the market you want to participate, कौन से मार्केट में आप ट्रेड करना चाहते हो। बहुत सारे बंदे ऐसे भी सोचते हैं कि भाई यूएस में ट्रेड कर ले, क्रिप्टो करेंसी में ट्रेड कर ले, और currency market, commodity market trade कर ले, जो चाहे सब कुछ दिखता है। भाई आप एक चीज़ पकड़ो, उसी के अंदर फोकस रखो कि भाई मेरे को इंडिया के मार्केट में ट्रेड करना है, तो हर रोज़ सवा नौ बजे से साढ़े तीन बजे तक पूरे दिन में सिर्फ आपको एक या दो ट्रेड ढूंढनी है कि भाई जो हमें बढ़िया प्रॉफिट दे सके, ठीक है। छः घंटे चलता है, काफ़ी है मार्केट, इसमें नहीं करना है, कमोडिटी मार्केट में ट्रेड कर सकते हो, ठीक है, वो भी शाम को पाँच छः बजे तक चलता है, वो आपके ऊपर है। और नेक्स्ट है गाइस, सेट है risk management rules. Risk management करना हमेशा ज़रूरी है कि भाई आपके पास जो भी है, यहाँ पे देखिए मैक्सिमम रिस्क पर ट्रेड कितने परसेंटेज आपको यहाँ पे अपनी कैपिटल है उसके अकॉर्डिंग रिस्क लेनी है। रिस्क रिवार्ड रेशियो वो भी मैंने आपको बताया कि भाई हज़ार रुपये का अगर आप डिफाइन करते हो कि मेरे को लॉस हो सकता है, तो आप उसके बदले में दो हज़ार का टारगेट रखें ताकि आपका जो लॉस है नेक्स्ट ट्रेड में रिकवर हो पाए। और decide when to cut losses and take profit. अगर किसी ट्रेड ने हमने ली है और हज़ार रुपये का लॉस दिख रहा है तो हमें एग्जिट करना है। बट बहुत सारे बंदे होल्ड करते हैं और होल्ड करते करते उनको दो हज़ार का लॉस चला जाता है, फिर चार हज़ार का, और फिर सोचते हैं कि ये रिकवर करेगा। फिर जब वापस दो हज़ार पे आता है उनकी साइकोलॉजी बिगड़ने लगती है और वो सोचते हैं कि वापस अब तो ये रिकवर कर लेगा, तो वो रिकवर नहीं करता है और उससे और भी ज़्यादा गिर जाता है। तो भाई जितना जल्दी अपने लॉस को काट सको ना, वो आपका सबसे बड़ा प्रॉफिट होगा। Develop entry and exit strategies. कभी भी किसी ट्रेड में घुस रहे हो तो भाई हर कहीं तो नहीं घुसना है। आपको एक बड़ी रेड ग्रीन कैंडल दिख गई मान लो, बहुत सारे बंदे उस बड़ी कैंडल में घुस गए। अब वो जैसे ही कैंडल दिखी उसके बाद नेक्स्ट कैंडल थोड़ी सी ऊपर गई और उसके बाद वो डायरेक्ट नीचे आ सकती है, है ना। तो आपको एक प्रॉपर लेवल निकालना होगा कि भाई आपकी एक स्ट्रेटेजी क्या है, ठीक है, उसी स्ट्रेटेजी को काम करना होगा। यूट्यूब पे हज़ारों वीडियोस देखना आप बंद कर दीजिए, क्योंकि हाँ, हम बहुत सारी चीज़ें सीख लेते हैं मल्टीपल इंडिकेटर्स, बट उन सभी को मिक्स करके कोई मतलब नहीं है। सिंपल से चार्ट पे एक स्ट्रेटेजी को सिलेक्ट कर दीजिए कि भाई आप ये करना चाहते हो, उसी के अकॉर्डिंग आपको रिस्क देखनी है कि भाई उस स्ट्रेटेजी में कितनी बार चांसेस हैं कि हम पैसा बना सकते हैं, रिवॉर्ड चेक करना है कि भाई उसके जो टारगेट्स हैं कितने आ सकते हैं, कि दस में से मान लो वो पाँच छः बार स्ट्रेटेजी हमारी सही निकल रही है और जो प्रॉफिट है वो हमें रिस्क रिवार्ड रेशियो के अनुसार वन रेशियो थ्री मिल रहा है, टू मिल रहा है, फोर मिल रहा है, वो प्लान बना सकते हो। और उसी के साथ आपको कॉम्बिनेशन कर सकते हो कि भाई टेक्निकल एनालिसिस, फंडामेंटल एनालिसिस, किसी भी स्टॉक में अगर आप इन्वेस्टमेंट या स्विंग ट्रेड करते हो तो थोड़ी बहुत ये कर सकते हो। भाई जितना अपना एफर्ट लगाओगे उतना ज़्यादा पैसा मिलेगा और मज़ा भी आएगा। Establish criteria for exiting trade. भाई जब भी कभी आप अपनी जो ट्रेड है उसको आप लेने से पहले या एग्जिट करने से पहले आपको जो प्राइस है वो पता होनी चाहिए स्पेसिफिक लेवल पे कि मार्केट यहाँ पे इस प्राइस के मूवमेंट में रह सकता है और इसके ऊपर नीचे ये जा सकता है। ये जो लेवल्स होते हैं वो आपको टेक्निकल इंडिकेटर्स बता सकते हैं या फिर आपके प्राइस एक्शन चार्ट बिहेवियर के ऊपर, ठीक है, कि भाई ये पैटर्न बना, वहाँ पे ब्रेकआउट हुआ, वो हो गया, वो हो गया। और आपको अवेयर रहना होगा क्योंकि ट्रेडिंग के अंदर है ना, आपके सामने है नौ लोग और आप अकेले, उन नौ लोगों से आपको पैसा बनाना है हर दिन, ठीक है, जिसमें कि बहुत बड़े ऑपरेटर्स हैं, बहुत बड़े बैंक्स हैं, म्यूचुअल फंड वाले हैं, ठीक है, और हमारे जैसे ही रिटेलर्स हैं, ठीक है। तो भाई हमें नौ लोगों से फाइट करना है अपने अकेले को पैसा बनाने के लिए। तो जो काम हमें करना होगा ना वो अपने प्रॉपर डिसिप्लिन से करना होगा कि हमारा अगर डिसिप्लिन सही है तो हम उसमें बेस्ट कर सकते हैं। ओके, नेक्स्ट बात आ जाती है पोजीशन साइजिंग। जब भी कोई बंदा ट्रेडिंग करने के लिए आता है तो मान लो कि पचास हज़ार की कैपिटल से स्टार्ट किया है ना, और पहली ट्रेड ली दस हज़ार से, दस हज़ार से उस बंदे ने मान लो पैसा बना लिया हज़ार रुपये। नेक्स्ट टाइम वो बंदा ऐसे सोचेगा कि भाई है ना मैं पचास हज़ार लगा देता हूँ और फिर अचानक से मेरे को जब इसमें हज़ार का प्रॉफिट हुआ है तो मैं पचास हज़ार लगाऊं तो मेरे को पाँच हज़ार का प्रॉफिट हो जाएगा। और यही सोच के उसकी जो साइकोलॉजी होती है यहाँ पे इंटैक्ट करती है। और अगली बार वो जब ये ट्रेड लेता है तो वहाँ पे अचानक जैसे ही ली उसमें दो हज़ार ढाई हज़ार का लॉस दिखने लग जाता है और उसकी फट जाती है और फिर वो सहन नहीं कर पाता है और उस लॉस को देखते देखते बड़ा हो जाता है और वहाँ पे दस हज़ार रुपये गंवा बैठता है। ओके, ये क्यों हुआ? क्योंकि भाई पिछली बार जब उसकी पोजीशन साइजिंग कम थी तो अगर वो हज़ार के भी लॉस में जा रहा था तो उसको टाइम लग रहा था, लेकिन यहाँ पे जितनी कैपिटल बढ़ी है तो वहाँ पे जो मूवमेंट होगा चार पाँच पॉइंट भी वो डाउन में जा रहा है तो यहाँ पे लॉस अचानक से बड़ा होगा।
ओके, तो जितना ही अपनी कैपेसिटी हो कि भाई अपन एक ट्रेड में इतनी लेंगे तो उतनी आप कम अपना है पोजीशन साइजिंग रखें। पोजीशन साइजिंग कब बढ़ानी है, जब आप दो चार महीने पाँच महीने रेगुलर प्रॉफिट में हो, फिर कुछ थोड़ी थोड़ी क्वांटिटी ऐड करनी है कि भाई हाँ किस प्रकार से आप उस क्वांटिटी को एस्टेब्लिश कर पाओ। Avoid concentrating too much capital in a single trade. हाँ, ये गलती भी गाइस मैंने बहुत ज़्यादा की। कभी कभी ऐसा होता ना कि मान लो मैंने फर्स्ट ट्रेड ली, लॉस हो गया, दूसरी ली, लॉस हो गया, तीसरी में ऐसा लगता था कि अब मैंने जितना भी पैसा है ना उतना ठोक दूँ, और मेरे को पहले मान लो मेरे को टाइम लगा दस पॉइंट गए, दस पॉइंट गए, तो ऐसा सोचूंगा कि यहाँ पे अचानक अगर मैं अपनी कैपिटल लगाऊंगा तो मेरे को पाँच पॉइंट भी मिल जाएंगे ना, तो ये पॉइंट कवर हो सकते हैं, क्योंकि एक साथ बड़ी कैपिटल लगा रहा हूँ। और ऐसा सोच के सारे लोग हैं वो अपनी बड़ी कैपिटल ठोक देते हैं, और उस चक्रों में जो दो ट्रेड में लॉस हुआ वो तो बिल्कुल छोटा रह जाता है, लेकिन बहुत बड़ा लॉसेज उनको हो सकते हैं। तो भाई सारी पैसा है ना एक साथ नहीं लगाना है। पचास हजार है, इनको पांच पार्ट में डिवाइड कर दो, दस दस हजार से ट्रेड करो। एक बार दस हजार से ट्रेड किया, कुछ पैसा बनना अच्छा है, दूसरी बार भी दस हजार से ट्रेड करो। जरूरी थोड़ा आप सारी ट्रेड में पचास हजार से ही लगाओगे और उतना प्रॉफिट आप एक साथ दे जाओगे। टाइम फ्रेम बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ होती है आपकी ट्रेडिंग में। जब कभी भी ट्रेडिंग करते हैं तो लोगों के प्लान होने चाहिए भाई कि मैं जो ट्रेडिंग कर रहा हूँ वो कौन सी टाइम फ्रेम पे करूँगा। यानी कि एक तो मार्केट के सेशंस आपको ध्यान में रखना है कि भाई मार्केट ओपन हुआ मॉर्निंग में, ठीक है, तो मॉर्निंग और अपने बारह बजे बाद इवनिंग सेशन होता है, वो दोनों, ठीक है। और मार्केट का अगर टाइमिंग बताऊं तो सवा नौ से अपने बारह बजे तक जो मार्केट होता है वो बहुत ज़्यादा इम्पोर्टेंट मार्केट नहीं होता है। आप सोच रहे हैं ऐसा कैसे? तो बेसिकली सवा नौ से दस पंद्रह मिनट आधे घंटे तक कुछ ज़्यादा वॉल्यूम रहती है, बट दस सवा दस बजे से क्या है कि मार्केट में जो होता है वो रेंज मार्केट क्रिएट रहता है। जो भी मॉर्निंग टाइम में ब्रेकआउट होते हैं उनके फेल होने के चांसेस ज़्यादा होते हैं, लेकिन बारह बजे या एक बजे बाद जो मार्केट स्टार्ट होता है ना उसमें सारे मार्केट ओपन हो जाते हैं, एशियन यूरोपियन मार्केट, और जो बिग प्लेयर्स हैं, बड़े प्लेयर्स हैं वो आने लग जाते हैं। और उससे क्या है कि मार्केट का सबसे पावरफुल टाइम और पावरफुल हावर उसको कहते हैं, जिसमें कि मार्केट वन साइडेड मूव देने के चांसेस ज़्यादा होते हैं। ओके, तो ये आपको डिसाइड करना है। उसके बाद आपको देखना है कि मेरे को पंद्रह मिनट में ट्रेड करना है या पाँच मिनट में या दस मिनट की टाइम फ्रेम, ये सब इंट्राडे के लिए वन डे वन आवर ये सब चीज़ें चेक करो तो आपको स्विंग ट्रेड की अपॉर्चुनिटीज़ मिल सकती है, लॉन्ग टर्म इन्वेस्टमेंट कर सकते हो। और जब कभी ट्रेड करो तो एक बड़ी टाइम फ्रेम से छोटी टाइम फ्रेम पे आपको शिफ्ट होना है, जिससे कि आपको इंपॉर्टेंट सपोर्ट रेजिस्टेंस लेवल आपको यहाँ पे मिल जाए, है ना। नेक्स्ट है रिकॉर्ड कीपिंग। अब गाइज हर दिन एक जर्नल क्रिएट करो। आज मेरे पास देखो दो या तीन अपने जर्नल पड़े हैं।
जो मैं ट्रेडिंग से लॉस करता हूँ वो भी मैं लिखता हूँ मेरे को क्यों हुआ, अगर मैं प्रॉफिट करता हूँ वो भी मैं लिखता हूँ क्यों हुआ। उसके पीछे टाइमिंग, गलतियाँ, सभी चीज़ें सुधारने को मिलती हैं और अपने को पता रहता है कि भाई ऐसा मार्केट में क्या मूवमेंट। जैसे कि मैंने अपने पिछले बजट में मैंने देखा था कि भाई पिछले साल बजट में मार्केट ऐसा रहा था, ठीक है, और उसके पिछले बजट में मैंने मार्केट को देखा कि हाँ भाई उसमें ऐसा रहा, और उन दोनों टाइम के मेरे पास जर्नल है। अब आने वाले बजट में मेरे को पता है कि भाई सेवेंटी परसेंटेज ऐसी सिचुएशन रह सकती है कि भाई बजट के पहले मार्केट में या तो अच्छी तेजी आ सकती है या फिर क्रैश आ सकता है। दूसरी चीज़ कि भाई बजट के आसपास मार्केट में वॉलेटिलिटी बढ़ जाएगी, ऑप्शंस के प्रीमियम महंगे हो जाएंगे, है ना। तो ये सारी चीज़ें हमें एक्सपीरियंस के अकॉर्डिंग आती है। तो ये डिटेल आपको अपने रिकॉर्ड रखना है कि भाई आज क्या ट्रेड की, क्यों एंट्री की, एग्जिट क्यों किया, रीज़न क्या था, क्या रिजल्ट निकला, प्रॉफिट बना या लॉस हुआ, और हुआ तो क्यों हुआ। एनालिसिस करनी है आपको रेगुलर की आइडेंटिटी, अपने पैटर्न्स के अकॉर्डिंग, एरियाज जिन पे आपको ध्यान देना है, आपकी गलतियां हैं जिनको सुधारना है। मैं भी वीडियो गाइस बहुत बड़ा हो सकता है, बट एक्चुअल यही चीज़ है गाइस कि मैं हकीकत आपके सामने शेयर कर रहा हूँ, जिससे कि आप समझ पाओ और आप इन चीज़ों पे फोकस करो, ना कि स्ट्रेटजी ढूंढते रह जाओ, और यही चीज़ें आपको प्रॉफिट बनाएगी। वैसे लिंक डिस्क्रिप्शन में है डीमैट अकाउंट का। ओके, अब guys stay inform. Trading journal का आठवां पॉइंट है कि भाई कभी भी मार्केट में आप जाओ तो आपको हर चीज़ों के बारे में ध्यान रखना होगा। क्या न्यूज़ है, क्या इवेंट है, आरबीआई पॉलिसी कब है, कब क्या हो रहा है, ग्लोबल मार्केट कैसा है, और उन सभी का इम्पैक्ट अगर कुछ हो तो आपको पता रहे। क्योंकि कभी-कभी बहुत सारे बंदे ट्रेड ले लेते हैं, उसके बाद एक न्यूज़ आती है जिसमें उनको बहुत बड़ी कैंडल देखने को मिलती है। तो न्यूज़ का अवेयर रहना ज़रूरी है, कंटिन्यूसली अपडेट रहना चाहिए आपको अपनी स्ट्रेटजी बेस्ड, और मार्केट की कंडीशंस जब चेंजिंग होती है उन पे आपको ध्यान देना होगा। एक्चुअल बताऊं तो जब से फाइव ट्रेडिंग एक्सपायरीज आई है ना, तब से मार्केट के जो चार्ट बिहेवियर हैं वो बहुत ज़्यादा बदल चुके हैं। पहले मार्केट जितना अच्छा मूवमेंट देता था कि भाई हफ्ते में एक बार एक्सपायरी होगी तो उसके आसपास बुधवार के दिन या फिर गुरुवार के दिन कुछ अच्छा मोमेंटम हो सकता था, और मार्केट साइडवेज भी रहता तो उसके भी चांसेस रहते हैं। अब पांचों दिन क्या है, पांचों दिन मार्केट में ट्रैप क्रिएट हो जाते हैं, जहाँ पे लोगों को लग रहा है बाइंग होंगी वहाँ से गिर के नीचे आएगा, जहाँ लोगों को लग रहा है सेलिंग होगी वहाँ से ऊपर। पूरे दिन ऑप्शन बायर को ऊपर नीचे करके बीच में फंसा देता है और लॉसेज करवा देता है। उसी के साथ साथ उनके साथ डीके चलता है, टाइम डीके, ठीक है। तो जो चीज़ें आपके साथ कोई शेयर नहीं करता है, ये हकीकत है कि इन पांच एक्सपायरी से मार्केट पर एक बहुत अलग असर हुआ है और आपको बहुत ज़्यादा इम्प्रूवमेंट की ज़रूरत है। आपके माइंडसेट को आपको ध्यान में रखना होगा, बल्कि आप ये ना सोचें कि और हीरो जीरो में फाइव स्टार ही हर रोज़ पैसा बनेगा, बल्कि आप ये सोचो कि आप उन पांच एक्सपायरीज में अपना पैसा बचाओगे कैसे।
Next guys, back testing, test your trading strategy. आप अपनी जो भी स्ट्रेटजीज हैं उसको एक बार चेक कीजिए कि ये पैसा बना के देती या नहीं देती। पुराने चार्ट्स को निकाल लिए, उस चार्ट्स में कब कैसी सिचुएशन रही, क्या आपने जो डिसाइड किया वैसी सिचुएशन में पैसा दिया नहीं दिया, वो आपको ध्यान में रखना होगा, तब जाके सब कुछ होगा। Okay, adjust your strategy on results. अगर कोई स्ट्रेटजी रिजल्ट्स अच्छे नहीं दे रही हैं तो उसमें क्या चेंजेस करने हैं वो आपको पता होना। ओके, ये भी एडजस्ट हो चुका है। रेगुलरली आपको ट्रेडिंग प्लान में एडजस्टमेंट करना होगा बहुत सारे कि भाई अपनी इस गलती हो रही तो इसको सुधारना है, ये चीज़ मेरे को सुधारनी है, जब आप उस रिकॉर्ड को चेक करोगे। बहुत सक्सेसफुल अनसक्सेसफुल ट्रेड, आपको जो ट्रेड प्रॉफिट दे रही है और जो लॉसेस दे रही है उन दोनों के रिजल्ट्स रहेंगे तो आपको आसानी से समझने का मौका मिलेगा कि आखिर क्या प्रॉब्लम हो रही है। इमोशनल कंट्रोल, रियल बताऊं तो मार्केट में जो 80% चीज़ है ना वो यहाँ पे इमोशनल कंट्रोल यानी इमोशन साइकोलॉजी है। 20% बाकी सारी चीज़ों से यहाँ पे हो सकता है, बट जो आपको चाहिए मेन चीज़ वो है इमोशंस। इस चीज़ को अगर आप सुधार देते हो, लालच से बच सकते हो, प्रॉफिट को टाइम से बुक करते हो और जितना हो अपनी ग्रीड के अंदर कंट्रोल रखो, डरो नहीं, तो बहुत सारी चीज़ें सुधर जाती हैं। और ये चीज़ एक ट्रेडर को बहुत ज़्यादा फेस करनी पड़ती है। जो लोग ट्रेडिंग करते हैं उनको अच्छे से पता है कि भाई इमोशंस सब कुछ अगर आपको आने लग गया, मतलब आप अच्छी एनालिसिस कर सकते हो और आप अपने इन सारी चीज़ों को मेंटेन कर पा रहे हो। बट यहाँ पे टेन परसेंट ट्वेंटी परसेंट ऐसे ट्रेडर्स हैं जो सिर्फ इमोशंस की वजह से मार्केट में लॉसेस कर रहे हैं, बाकी उनको नॉलेज काफ़ी अच्छा है। ओके, और ऑप्शन ट्रेडिंग में दस में से नौ लोग गंवाते हैं, वो नौ लोग इमोशंस में सबसे ज़्यादा फंसे हुए हैं। कंटीजेंसी प्लान आपके पास पता होना चाहिए, अगर मार्केट में कभी भी कुछ अनएक्सपेक्टेड हो जाए तो आपको किस प्रकार से उस सिचुएशन में पैसा बनाना है या बचना है। जैसे कि अनएक्सपेक्टेड क्या हुआ कि भाई कोरोना आ गया, अब भाई कोरोना में ऐसी सिचुएशन का किसी ने प्लान कर रखा था क्या, लेकिन अब आपको ये पता है कि भाई कोरोना मार्केट इतना क्रैश हुआ है, तो भाई जो लोगों ने दस सालों को इन्वेस्टमेंट था वो वापस उसी जगह चले गए। किसी ने दस लाख रुपए लगाए और जिसका कैपिटल थर्टी लाख रुपए तक ग्रो हो चुका था, और कोरोना आते ही उसको पता ही नहीं चला, वापस वो दस लाख से भी नीचे पाँच लाख में चला गया। तो भाई दस साल के उसके पेशेंस को डायरेक्ट टूटते हुए देखो अगर आप, कितना कुछ हो जाता है, बहुत बुरा लगता है ना। तो आपको ऐसे प्लान्स बनाने होंगे सेकेंडरी कि भाई अपना जो पैसा है उसको किस प्रकार से यूज़ करना है, जो प्रॉफिट करोगे उसको कैसे यूज़ करना है और क्या-क्या आपको अपने सिचुएशंस में मैनेज करना है। बाकी वीडियो को लाइक शेयर सब्सक्राइब कर दीजिए, इन पॉइंट्स को एक बार और देख लीजिए ध्यान से, बहुत कुछ समझने को आएगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।